Hello dear students, welcome to this amazing series. I hope आपको कल दिया हुआ सवाल आपने अटेम्प्ट किया होगा और उसका बहुत सारे लोगों का आंसर भी आया होगा। Let's check the solution. अब यहां पर हमारे पास क्या है, from the surface of round wire of radius a carrying a direct current I and electron escapes with a velocity v naught. मतलब एक करंट कैरिंग वायर है, मान लो ये हमारा करंट कैरिंग वायर, और एक मिनट, हाँ अब ये करंट कैरिंग वायर है, इसमें से एक इलेक्ट्रॉन परपेंडिकुलरली बाहर निकलता है, ठीक है, with velocity v naught, with velocity v naught, ठीक है। Find the find what will be the maximum distance of the electron from the axis of the wire before it turns back due to the action of magnetic field. अब यहां पे क्या होगा, इलेक्ट्रॉन जब बाहर निकलेगा तो उसको वायर की मैग्नेटिक फील्ड में क्या होगा, बाहर क्या है, वायर की मैग्नेटिक फील्ड जो कि नॉन यूनिफॉर्म है, उसकी वजह से वो टर्न करेगा। अब टर्न करेगा तो उसके बाद वो यहां पर ये जो करंट कैरिंग वायर है, मान लेता हूं कि भाई करंट इस डायरेक्शन में है, तो करंट डायरेक्शन में इधर है, तो मैग्नेटिक फील्ड बाहर की तरफ, बाहर की तरफ होगी। अब यहां पर आप देखें तो इसमें जो फोर्स लगेगा इस वायर पर, सॉरी इस इलेक्ट्रॉन पर, तो कितना, क्यू वी क्रॉस बी। अब यहां पर बात आती है वेलोसिटी की। भाई यहां पर जो वेलोसिटी होगी वो किस प्लेन में है, एक्स वाई प्लेन में, तो इसके पास एक्स कंपोनेंट होगा और एक वाई कंपोनेंट होगा। तो भाई हम लेते हैं भाई एक we x से किसी इंस्टेंट पर we x और उसी इंस्टेंट पर वी आई, वी वाई. अब इसकी जो वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड है वो चेंज नहीं होगा क्योंकि इसे मैग्नेटिक फील्ड में वर्क डन जीरो है, तो जो we not starting में थी उसकी स्पीड बाद में भी वेलोसिटी की मैग्नीट्यूड कितना होगा, we not ही होगा। तो हम ये तो बिल्कुल कह सकते हैं हमेशा कि भाई पूरे प्रोसेस में यहाँ पे v naught square is equals to v x square plus v y square, और ये कांस्टेंट वैल्यू होगी, ये कांस्टेंट वैल्यू होगी जो कि we not के बराबर है, जो कि we not square के बराबर है, ठीक है, जो मैंने लिखा। अब यहां पर आप देखो कि यहां पर जो v है ये, ये हमारे पास माइनस ई, वेलोसिटी आपके पास जो है वो कितनी है, वो है आपके पास we x किसी इंस्टेंट पर i cap plus v y j cap, ठीक है भाई, ये आपका, और cross magnetic field, magnetic field कितनी है आपकी बी, मान लेता हूं उस इंस्टेंट पर कितनी वेलोसिटी मैग्नेटिक फील्ड है, बी मान लेते हैं अभी, बी के कैप, ठीक है भाई, ये हमारा फोर्स का एक्सप्रेशन। अब यहां पे थोड़ा सॉल्व करें हम तो हमें ये समझ आ रहा है कि भाई ये E minus E V x into B और आई क्रॉस के, ये हो जाएगा हमारे पास माइनस जे और ये हो जाएगा जे कैप पूरा, ठीक है, ये प्लस कर दिया मैंने यहाँ पे। अब minus minus E V Y J cross K, ये हो जाएगा हमारा ए, ये बी भी आएगा जे और ये आई कैप, ठीक है, ये आपका एफ वेक्टर। तो हमको दिख रहा है कि यार फोर्स हमारे पास एक तो वाई, वाई कंपोनेंट है और ये एक्स कंपोनेंट है, तो हमको यहां पर ये एक्स कंपोनेंट हो गया एफ एक्स और ये हमारे पास हो गया उसका वाई कंपोनेंट एफ वाई। अब आप थोड़ा ध्यान से देखो सवाल में क्या पूछा गया है। सवाल में पूछा गया कि भाई maximum distance of the electron from the from the axis, तो ये एक्सिस से कितना डिस्टेंस दूर है। मान लेते हैं यार ये हमारे पास एक्स मैक्स ये है। अब इस समय हो क्या रहा होगा उस पर थोड़ा देखते हैं कि एक्स मैक्स कब होगा। एक्स मैक्स तब होगा जब इसका एक्स कंपोनेंट, जो वेलोसिटी का एक्स कंपोनेंट कितना हो, जीरो, मतलब वो आगे ना जाए, बस वहीं से वो घूम जाए। तो बस ये उसकी यहां पर वेलोसिटी कितनी हो जाए उसकी, वी एक्स कितना हो जाए, जीरो, वो उसका एक्स मैक्स होगा। तो हमको वो पॉइंट ढूंढना है जहां पर वी एक्स कितना हो जाए, जीरो हो जाए। अब उस वी एक्स को ढूंढने के लिए हम क्या कर रहे हैं, हमने देखा एफ, एफ में हमारे पास एक्स कंपोनेंट है। अब एक्स कंपोनेंट से हम पहले एक्सेलरेशन निकालेंगे, फिर वेलोसिटी का रिलेशन निकालेंगे। तो वी एक्स कितना आया आपके पास, E V Y B minus में, ठीक है। तो यहां पर आपके पास ये आ गया वी एक्स एफ एक्स, तो ये हो गया m into A X is equals to minus E V Y और ये उस जगह की मैग्नेटिक फील्ड। ए एक्स को हम लिखते हैं क्या, वी एक्स और d V X by D X is equals to minus E V Y और ये मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। तो ये हो गया m V X d V X is equals to, यहां पे हम वी वाई ले आते हैं इधर और इसको भी हम उधर ले जाते हैं एम को, तो ये हमारा हो जाएगा कुछ इस तरह से कि minus E B by M और ये डी एक्स, ये हमारा हो गया, ठीक। अब यहां पर आप देखोगे वी वाई, इसको हटाना है in terms of X, V X, तो यहां पे हमको पता था कि भाई V naught square is equals to V X का स्क्वायर प्लस वी वाई का स्क्वायर होगा। तो यहां से हम वी वाई को रिप्लेस कर सकते हैं कैसे, V X square V naught का स्क्वायर माइनस वी एक्स का स्क्वायर। तो यहां से अब वी वाई को लिखेंगे तो लिखेंगे वी एक्स अपॉन ये वी नॉट का square minus V Y V X का स्क्वायर। तो यहां पर ये हो गया हमारे पास वी एक्स का स्क्वायर की पावर हाफ, की पावर हाफ, ये हो गया d V X is equals to minus E B by M D X. यहां पे इसको कर देंगे हम इंटीग्रेट, यहां पे इसे कर देंगे क्या, इंटीग्रेट। अब बात करते हैं इंटीग्रेशन में लिमिट्स की। भाई लिमिट्स हमें क्या चाहिए, यहां पे चाहिए वी एक्स की लिमिट। तो वी एक्स में स्टार्टिंग में स्पीड कितनी थी, वी नॉट से स्टार्ट हुआ था और हमको वी एक्स चाहिए कितना, जीरो। और वहां पर एक्स जब वो वी नॉट से बाहर, सरफेस से बाहर निकला था तो उसका एक्स कितना होगा, एक्स कितना होगा उसका, ए, उसका रेडियस के बराबर, और यहां पर वो कितना हो जाएगा, जो भी एक्स होगा जब उसकी वेलोसिटी जीरो होगी वो उसे हम बोल देंगे एक्स मैक्स। अब इसे करना है हमें इंटीग्रेट, ठीक है। तो अब देखें यहां पर आप करोगे वी एक्स अपॉन ये आया वी नॉट का स्क्वायर माइनस वी एक्स की पावर हाफ D V X, ये आया था। लिमिट थी हमारे पास वी नॉट से जीरो, और इधर की तरफ हमारे पास जो आया वो देखते हैं क्या था, minus E minus E B by M D X, ये था। और लिमिट थी हमारे पास एक्स की कितनी, एक्स की थी ए से, हम लिख देंगे यहाँ पर एक्स मैक्स। अब यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड कितनी है वो तो वेरिएबल है, पता है वायर की है, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे माइनस ई, बी को लिखोगे mu naught I upon two pi X, तो टू पाई तो बाहर, एम बाहर, बचेगा कितना one upon X D X. यहाँ पर ये ए से आपका हो गया कितना एक्स मैक्स, ठीक है भाई। तो यहाँ पर ये तो हो गया हमारा minus E mu naught times I upon two pi M, two pi M और ये हो गया एल एन एक्स, और लिमिट लगा देंगे तो वो मैं साथ ही साथ लगा देता हूँ X max upon A, upper limit minus lower limit. तो ये तो मैंने इस तरह सॉल्व कर लिया। अब इधर का देखते हैं, इस सब्स्टिट्यूशन से करोगे तो यहाँ पर आपका क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा V naught minus V X, ये स्क्वायर है यहाँ पर, की पावर हाफ माइनस में, और लिमिट लगेगी कहां से कहां, वी नॉट से लेकर जीरो। जब पुट करोगे upper limit, upper limit put करोगे वी एक्स की जगह पे तो ये कितना आ जाएगा वी नॉट का स्क्वायर के पावर हाफ, तो ये तो हो गया वी नॉट, और जब वी नॉट पुट करोगे तो वो हो गया जीरो, तो हमारे पास यहाँ बचा माइनस वी नॉट, तो माइनस से माइनस साफ, तो हमारे पास क्या बचा, हमारा बचा टू पाई एम या two M pi V naught upon E mu naught times I. इसको मैं ले आया L N X max upon A, ये हो गया, ठीक भाई। अब हमको चाहिए था एक्स मैक्स, तो कर देंगे क्या, ये हो जाएगा ई की पावर, ई की पावर में सारा ये पूरा का पूरा ब्रैकेट में जो है, ई की पावर में आएगा two pi M V naught upon E mu naught times I और ए साथ में यहां पर, तो ये हो जाएगा आपका एक्स मैक्स। क्या ये बात समझ आती है बेटा? तो आपको क्या करना था, हमने वो पॉइंट निकाला जहां पे एक्स वाली वेलोसिटी कितनी हो जा रही है जीरो, तो वो हमारा एक्स मैक्स था, तो एक्स मैक्स हो गया A E power two pi two M pi V naught upon E mu naught I, बाकी सब कांस्टेंट है, एम कांस्टेंट है, पाई कांस्टेंट है, वी नॉट आपको गिवन है, ई म्यू नॉट आई, और ये आपका एक्स मैक्स आ गया। क्या बात समझ में आ रही है? तो आई होप आपको ये सोल्यूशन समझ आया होगा। अब इस सेशन में आपको नेक्स्ट स्लाइड, मतलब नेक्स्ट सेशन का क्वेश्चन आपको, नेक्स्ट चैलेंज आपको मिल जाएगा, ठीक है। चलो ओके बेटा, थैंक यू।